सर्दी के कारण अगर आपका चेहरा बिल्कुल रूखा सूखा बेजान डल सा ड्राई सा हो गया है तो आज की वीडियो आपके लिए है। ये फेस पैक आपके मुरझाए हुए चेहरे को बिल्कुल खिला देगा, आपके चेहरे में नई जान भर देगा, आपका चेहरा एकदम ग्लो करने लग जाएगा। और इसके साथ साथ अगर आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं, आपके रंग को भी ये साफ़ करेगा, आपके रंग को एक से दो शेड लाइट कर देगा, गोरा नहीं करेगा। मैं आपको यहाँ क्लियर बता दूँ, कोई भी फेस पैक गोरा नहीं करते, ये हमारे स्किन की क्वालिटी को अच्छा करते हैं, हमारे स्किन टोन को एक से दो शेड लाइट कर देते हैं। देखने में स्किन इतनी खूबसूरत लगती है क्योंकि जब हमारी स्किन के ऊपर दाग धब्बे नहीं होंगे, हमारी स्किन एकदम चिकनी दिखाई देगी, चमकदार दिखाई देगी, तो वो अपने आप ही सुंदर लगेगी। इसीलिए आप कभी भी कोई भी फेस पैक लगाओ ना तो ये सोच के मत लगाओ कि ये आपको गोरा करेगा, ये आपकी स्किन की क्वालिटी को अच्छा करेगा। आज हम बनाएंगे दही की मसाज क्रीम। इस दही की मसाज क्रीम को बनाने के लिए इसमें जो मैंने इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, अगर वो आपको सूट करते हैं तब तो ये आपकी स्किन के ऊपर ना गजब का निखार लेकर आएगी। तो ज़्यादा देर ना करते हुए इस क्रीम को कैसे बनाना है, इससे कैसे मसाज करनी है, इसके बारे में बात करते हैं हम अपनी वीडियो में। हाय एवरीवन, आपका आपके अपने channel beauty with nature by Sunita Saini में बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खुश होंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल का बटन है ना उसको भी दबा लीजिए ताकि मैं जब नई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो देरी किए बिना चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ।
इस मसाज क्रीम का अपने चेहरे के ऊपर इस्तेमाल करने से पहले मैं अपने चेहरे को अच्छे तरीके से साफ़ करूँगी। मैं अपने चेहरे को साफ़ करने के लिए गुलाब जल ले रही हूँ ताकि मेरे चेहरे के ऊपर से जो डस्ट मिट्टी है ना वो निकल जाए। अगर मैं अपने बिना धुले हुए चेहरे के ऊपर इसका इस्तेमाल करूँगी तो हमारे चेहरे के ऊपर पिंपल्स निकल सकते हैं। इसीलिए कोई भी फेस पैक लगाओ, किसी भी तरह की मसाज करो, किसी भी तरह की क्रीम लगाओ, उससे पहले अपने चेहरे को अच्छे तरीके से साफ़ कर लें। इस मसाज क्रीम को बनाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक चम्मच दही का। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो हमारे चेहरे की डेड स्किन को हटाता है और हमारे चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ और एजिंग की समस्या को कम करता है और हमारी स्किन को सॉफ्ट और मुलायम बनाता है।
अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो विटामिन ई के कैप्सूल। विटामिन ई हमारे पोर्स को क्लीन करता है, डेड सेल्स को हटाता है, ये हमारी स्किन को हेल्दी और ग्लोइंग बनाता है। इसमें anti ageing के गुण भी पाए जाते हैं। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच honey का। honey हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, हमारी स्किन को नेचुरल तरीके से मॉइस्चराइज करता है। ये हमारी स्किन की रंगत में सुधार लाता है। honey में एंटी बैक्टीरियल और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। अपने इसी गुण की वजह से ना ये हमारे चेहरे के दाग धब्बों को कम करता है और हमारी स्किन को ग्लोइंग बनाता है। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके मैं अपने चेहरे के ऊपर मसाज करूँगी। मसाज सिर्फ पाँच मिनट करनी है, इससे ज़्यादा मसाज नहीं करनी। मसाज बिल्कुल लाइट हैंड से करनी है। मसाज इस तरीके से करनी है कि जैसे आप अपनी स्किन को खाना खिला रहे हो। ये सारी की सारी क्रीम आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए, ऐसे मसाज करनी है। देखिए इस तरीके से मसाज करनी है आपने अपने चेहरे की। आंखों के नीचे जो प्रेशर देना वो बिल्कुल लाइट देना है। मसाज नीचे से ऊपर की डायरेक्शन में लेके जाते हुए करनी है ताकि स्किन आपकी लिफ्ट अप हो। और ये जो फोरहेड पे मसाज करनी है वो भी अपवर्ड डायरेक्शन में करनी है। नेक के ऊपर मसाज करनी है वो भी अपवर्ड डायरेक्शन में करनी है। पाँच मिनट मसाज करने के बाद ना आपने इस क्रीम को अपने चेहरे के ऊपर ऐसे ही छोड़ देना है। दस मिनट के बाद आप अपने चेहरे को वॉश करें। आप इस क्रीम का इस्तेमाल हफ्ते में दो बार कर सकते हो, तीन बार कर सकते हो, जैसा आपको सूटेबल हो आप वैसा करें। एक बात और कहना चाहूँगी फ्रेंड्स, इस क्रीम को बनाने के लिए जो मैंने इसमें इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए हैं, अगर आपको उसमें से कुछ सूट नहीं करता तो प्लीज़ उसको स्किप कर दें, उसका इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, तभी आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, नहीं तो आपकी स्किन को नुकसान हो सकता है। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, मुझे इस मसाज को करते हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब मैं इस क्रीम को ऐसे ही अपने चेहरे के ऊपर दस मिनट के लिए छोड़ रही हूँ। दस मिनट के बाद मैं अपने चेहरे को वॉश करके आती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ इसका रिज़ल्ट। देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने चेहरे को वॉश कर लिया है। इतनी सॉफ्ट लग रही है स्किन, इतनी मुलायम लग रही है, बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा कि मैंने इसके ऊपर कुछ लगाया था। इतनी सॉफ्ट है और ग्लो देखो आप कितना अच्छा आ रहा है। लेकिन जैसा कि मैं हर बार बोलती हूँ, अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ ज़रूर करना। अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए मैं यहाँ पे कोकोनट क्रीम ले रही हूँ, क्योंकि मेरी विंटर क्रीम ख़त्म हो गई है। अब जब तक ये ख़त्म नहीं होगी मैं इसी का इस्तेमाल करूँगी। फ्रेंड्स, इस क्रीम के बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स हैं, आप भी इसका इस्तेमाल करके देखें। आपकी स्किन के ऊपर इसने कैसे रिजल्ट दिखाए हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मुझे बहुत खुशी होगी। तो आप भी इस मैजिकल क्रीम को बनाएं, इसके मैजिकल रिजल्ट्स पाएं। तो फिर मिलेंगे हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।